kasturba gandhi balika vidyalaya bharti 2023 अलग अलग ज़िलों में अलग अलग पद जो है वो यहाँ पर निकले हैं। किस तरीके से आवेदन करना है, कौन कौन आवेदन कर सकता है, बीएड डीएलएड वाले कर सकते हैं, नहीं कर सकते, कौन कर सकता है, इसमें टेट अनिवार्य है कि नहीं है, आयु सीमा को लेकर के बात करें, प्रोसेस क्या है, ऑनलाइन अप्लाई होगा या ऑफलाइन अप्लाई होगा, इन सभी को, इन सभी के जो भी आपके जो भी ऐसे में डाउट्स हैं वो सभी को हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। लास्ट तक आप वीडियो के बने रहिएगा। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है MAHESH ACADEMY YouTube channel पर। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो यूज़फुल लगे तो औरों के साथ में भी शेयर आप ज़रूर कर दिया करिए। यहाँ पर हम बात करें, ये जो इस समय आप अभी देख पा रहे हो पीडीएफ, ये है आपका कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी लखनऊ, मतलब लखनऊ का आपका ये जो है कस्तूरबा गांधी का रिक्रूटमेंट के लिए है। ऐसे ही हम आपको बता दें कि कौन-कौन से ज़िले हैं, इन सभी की जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल MAHESH ACADEMY पर मिलेगी, तो उसे आप ज़रूर जुड़, जुड़ जाइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी मिल जाएगी। इसमें आपका अलीगढ़ दिया हुआ है, अमेठी है, बदायूं है, बागपत है, बाराबंकी है, हरदोई है, हाथरस है, कन्नौज, कन्नौज की अगर हम बात करते हैं, उसके अलावा कासगंज हो गया, कुशीनगर हो गया, लखीमपुर हो गया आपका, लखनऊ जो कि आप यहाँ पर देख ही पा रहे हो, महाराजगंज की अगर हम बात करते हैं, मऊ की बात हो गई, मेरठ है आपका, मुरादाबाद है, मुजफ्फरनगर है, संभल है, श्रावस्ती है, सिद्धार्थनगर है। ये सारे ज़िले हैं जहाँ पर kasturba gandhi balika vidyalaya 2023 के लिए भर्ती निकली है। इन सभी का पीडीएफ हम टेलीग्राम चैनल MAHESH ACADEMY पर प्रोवाइड करा देंगे। एक पीडीएफ के माध्यम से हम आपको सारी चीज़ें जानकारी दे रहे हैं। 15/5/2023 का नोटिफिकेशन ये आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर अलग अलग पद आपके दिए हुए हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, दो तरीके की भर्ती आपको इसमें देखने को मिलेगी। एक पूर्णकालिक शिक्षिका की है और दूसरी जो है वो अंशकालिक शिक्षिका की है। शिक्षिका, जी हाँ, शिक्षक बिल्कुल नहीं है, मतलब male candidate can not apply in kasturba gandhi balika vidyalaya, मतलब जो मेल है वो अप्लाई नहीं कर सकते पूरी तरीके से, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है ये पहली चीज़। दूसरी चीज़, पूर्णकालिक के लिए जो सैलरी है वो बाईस हज़ार रुपये है, आप उसे मानदेय समझिए, जो भी है उसका जो एक वेतनमान समझिए। उसके बाद अगर जब हम अंशकालिक शिक्षकों की बात करते हैं तो नौ हज़ार आठ सौ रुपये उनकी है, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर कौन-कौन आवेदन कर सकता है। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि लखनऊ की अगर हम बात करें, अच्छा इसे भेजना कैसे है ये समझ लीजिए पूरी तरीके से, इसमें पूरा इन्फॉर्मेशन, अगर आप पीडीएफ को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। आपको यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी अर्ह हैं ऐसे में महिला अभ्यर्थियों से पंजीकृत डाक द्वारा कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अट्ठावन, क्या करना है इस, इस पर जो है पाँच बजे तक, जैसे इसमें छः छः दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है, यहाँ तक इनको क्या करना है, ऐसे में इसको भेजना है। लिखा है पंजीकृत डाक के अतिरिक्त अन्य किसी माध्यम से प्राप्त आवेदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। पूरी तरीके से ये ऑफलाइन प्रोसेस है। इसी सारे पीडीएफ में आपको नीचे साइड में जाकर के फॉर्म मिल जाएगा, उसी को आप बहुत ही अच्छे तरीके से डिटेल्ड तरीके से फिल करना है, स्पष्ट तरीके से, कट पिट कटाक्ष कहीं भी कुछ भी इधर उधर नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब जो भी है विसंगतियां देखने को ना मिले। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने वो बात आपको बताई हुई है। तो ये चीज़ पूरी तरीके से ऑफलाइन हो गई, जो लिखा है वहीं पर आपको इसको क्या करना है, पोस्ट करना है, स्पीड पोस्ट करना है, जो भी है, ठीक है। पंजीकृत डाक ही लिखा हुआ है और किसी माध्यम से ये आवेदन नहीं लेंगे।
ठीक है, अब यहाँ पर जैसे दिया है पूर्णकालिक शिक्षिका भाषा हिंदी और संस्कृत की अगर हम बात करें, आयु सीमा देखिए 25 से आपका 45 दिया हुआ है, पदों की संख्या जैसे इसमें दो है, सामान्य के लिए एक है, एक अनुसूचित जाति के लिए है। ध्यान रखिएगा कोई रिटर्न एग्जाम इसमें नहीं है, कोई भी आपका इंटरव्यू नहीं है, सीधा सीधा मेरिट के आधार पर जो है इसमें सिलेक्शन होना है। टेंथ का हो गया, ट्वेल्थ का हो गया, ग्रेजुएशन हो गया, आपका जो बीएड है यह समकक्ष एलटी, ध्यान रखिएगा मैंने बोला बीएड और समकक्ष एलटी, आप जरा इस पर गौर करेंगे जब यहाँ पर अर्हता पर शैक्षिक योग्यता जो दिया हुआ है, चूँकि kasturba gandhi balika vidyalaya जब हम बात करते हैं 2004 के बाद से जो छठी क्लास से लेकर के बारहवीं क्लास है उनके लिए आया। चूँकि आपको पता है डीएलएड जो है वो डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होता है, प्राइमरी के लिए आपका डीएलएड होता है, और ये यहाँ पर जो पढ़ाई होती है वो सिक्स टू ट्वेल्व होती है। कहीं से भी डीएलएड बीटीसी मेंशन नहीं किया है शैक्षिक योग्यता में, ठीक है। बीएड और उसके समकक्ष एलटी डिग्री दिया हुआ है यहाँ पर, आप देखेंगे यहाँ पर भी वही है। चूँकि आपको पता है अच्छे तरीके से कि ये टीजीटी प्रशिक्षित स्नातक जब लिख दिया, इसका मतलब ये है आप डीएलएड वाले इसमें वैसे भी नहीं आ सकते। आप समझ रहे हैं प्रशिक्षित स्नातक, प्रशिक्षित स्नातक आपकी, ठीक है, ये ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर होते हैं, टीजीटी जिसे बोलते हो आप। तो डीएलएड वाले इसमें आवेदन बीटीसी वाले नहीं कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। बीएड और जो दिया हुआ है आपका समकक्ष एलटी। साथ में मैं आपको बता दूं, जो भी जिस भी पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, आगे बताया हुआ है कि उसमें टीईटी अनिवार्य है कि नहीं है, ये भी ध्यान रखिएगा। जैसे इसमें एनसीटीई का यहाँ पर टीईटी लिखा है, जैसे भी कंप्यूटर की जो पोस्ट है उसके लिए अपर प्राइमरी में जो है, सॉरी अपर में जो है आपका टीईटी, ये जो सिक्स टू एट वाला आपका है, वन टू फाइव के अलावा सिक्स टू एट वो आपका पास होना चाहिए। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे सामाजिक विषय विज्ञान गणित हो गया, ठीक है। कला के बाद ये रहा कंप्यूटर। आप जब कंप्यूटर में जाएंगे तो अब इसमें देखेंगे, इसमें बीएड दिया हुआ है, समकक्ष एलटी भी दिया हुआ है, ठीक है, वही चीज़ आपका ये ये सारी चीज़ें डिग्री होनी चाहिए। उच्च प्राथमिक स्तर की टीईटी परीक्षा जो है वो उत्तीर्ण किया हुआ हो, ये सारी बातें हो गई, ठीक है। तो मतलब जब मैं आपको पीडीएफ भेजूंगा उसमें सारी चीज़ें आप अपने पद के हिसाब से चीज़ों को देख लीजिएगा कि आप क्या उस अर्हता को ऐसे में फुलफिल करते हैं कि नहीं, और उसके बाद आप चीज़ों को भर पाएंगे। क्या क्या पद हैं सामान्य निर्देश में आप इसे भी देख लीजिएगा। लिखा हुआ है यहाँ पर कि इस आवेदन पत्र साफ और सुंदर अक्षरों में साफ हस्तलिखित टंकित ही स्वीकार्य होगा, हस्तलिखित भी होगा और टंकित मतलब टाइप किया हुआ भी चल जाएगा, जिस पर अभ्यर्थी का पूर्ण बायोडेटा अंकित होना अनिवार्य है। लिखा है अस्पष्ट, अपूर्ण और हस्ताक्षर न किए हुए आवेदन पत्रों को निरस्त कर दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा सब कुछ वही एक कागज होगा जो आप स्पीड पोस्ट या पोस्ट करेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे इसमें दिया हुआ है कि मेरिट के आधार पर उनका चयन किया जाएगा, ये भी इन्होंने बताया हुआ है। मुख्य रसोइया, सहायक रसोइया और चौकीदार के पदों पर साक्षात के माध्यम से साक्षात्कार के माध्यम से चयन किया जाएगा। चलिए सारे वो सब दिया हुआ है, ये दूसरे ही पद हैं खैर ये वाले, ठीक है। आपका लिखा हुआ है कि मानदेय राज्य परियोजना, ठीक है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उस पर हम लेकर के चलते हैं।
लिखा है कि आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप पर ही मान्य होगा, जैसे दिया है बिल्कुल वैसे ही करके लेकर के जाना है, अपनी तरफ से कुछ भी ऐड नहीं करना है। ठीक है, 25 से लेकर के 45 आयु सीमा यहाँ पर इन्होंने बताई हुई है। ओके, बाकी यहाँ पर जो भी चीज़ें दी हैं अलग अलग किसमें क्या कुछ है, आ, मतलब जो एक वेटेज वाली बात उस पर इन्होंने बताया हुआ है। सभी पदों पर महिला अभ्यर्थी ही पात्र होंगे, पॉइंट नंबर थर्टीन आप पढ़ पा रहे होंगे। ठीक है, अभ्यर्थियों को काउंसलिंग साक्षात्कार के लिए आने पर कोई भी यात्रा भत्ता देय नहीं होगा, ये भी इन्होंने इसमें बता दिया है। बाकी पद की संख्या जो है वो विषयवार या पद के हिसाब से घट और बढ़ सकती है, ये भी इन्होंने इसमें बताया हुआ है। लिखा है चयन के उपरांत सौ रुपये की स्टाम्प, चलिए तो चयन के उपरांत की बात हो गई, ये तो आपको वहीं से भी पता लग जाएगा जब आपका चयन होगा। लिखा है चयन के उपरांत अभ्यर्थी द्वारा संविदा अनुबंध भरने के उपरांत बीच सत्र में कार्य छोड़ने पर एक माह का मानदेय जमा करना होगा। मतलब समझ रहे हो, अगर मैं बात करूं इस बेरोज़गारी के दौर में तो पैसा दे रहे हैं, वो भी जो बीटेक और वो करके कंप्यूटर पढ़ाने जाएगा उसकी किसने कितनी सैलरी है, नौ हज़ार आठ सौ रुपये, आप समझ रहे हो। और उसमें भी जो है बीच में अगर आप छोड़ करके जाते हो तो उस पर मानदेय भी जमा करवा लेंगे। खैर, भागते भूत की लंगोटी भली, जो मिल रहा है वही सही है, ध्यान रखिएगा। अब बहुत सारी बातें इसमें दिया हुआ है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, और ये रहा प्रारूप। ठीक है, ये आवेदन पत्र का प्रारूप है, बिल्कुल इसमें इन्होंने बताया हुआ है, साफ साफ भरा जाए, कटिंग ओवर राइटिंग किसी तरीके से मान्य नहीं होगी। ठीक है, इसमें इन्होंने टंकण का लिखा हुआ है तो आप इसको टाइप करवा करके भी ले जा सकते हैं। ठीक है, सारी चीज़ें बिल्कुल वैसे ही होनी चाहिए, टाइप करवा के आप साइबर कैफ़े में जाइएगा, टाइप करवा के आप इसे ले जा सकते हैं। ठीक है, जो भी आपका प्रमाण पत्र वगैरह है, ओबीसी सर्टिफिकेट और जो भी एससी एसटी जो भी सर्टिफिकेट है वो ज़रूर लगाइएगा अगर आप उसका लाभ लेना चाहते हैं तो। फ़ोटो होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें घोषणा करते हैं उसका भी यहाँ पर सब कुछ बताया हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर जितनी भी जो रिक्वायरमेंट्स थी, जो चीज़ें थी आपकी, कौन-कौन कैसे कैसे आवेदन कर सकता है, सभी ज़िलों का पीडीएफ जो है वो मैं भेज दूंगा। फॉर्म ऑफलाइन होगा, चयन प्रक्रिया मैंने बता दी, टेट अनिवार्य है, बिल्कुल है, बीएड वाले ही भर सकते हैं जैसा कि अभी मैंने आपको बताया। ओके, बाकी यहाँ पर कोई और जानकारी अभी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा, उसको भी हम लेकर के एक बार फिर से बात कर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, वीडियो को शेयर करिएगा बाकियों के साथ में भी। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में।